गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruv Dinkar, former S B I P O, आज फिर से आपके लिए reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही प्यारा सेशन लेकर आया हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, डेली हम इस सेशन में reasoning के मेंस के MISCELLANEOUS QUESTIONS प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है, तो आज भी कुछ सवाल आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। तो सेशन स्टार्ट करें उससे पहले एक बार जल्दी से शेड्यूल देख लीजिए। हमारे सभी सेशंस का शेड्यूल आपके स्क्रीन के सामने है, चाहे वो अनअकैडमी पर रहे चाहे यूट्यूब पर रहे, कंप्लीट सेशन यहाँ पर है। अगर आप पहली बार सेशन ज्वाइन कर रहे हैं तो ये हमारा शेड्यूल है, इसको डिलीजेंटली, रेगुलरली, कंसिस्टेंटली फॉलो कीजिए। और आपके प्रिपरेशन में चाहे प्री के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सभी के कोर्सेज यहाँ चल रहे हैं और क्वांट और reasoning दोनों सब्जेक्ट्स यहाँ कवर करवाए जा रहे हैं, तो इनको अच्छे से फॉलो कीजिए। इसके साथ ही साथ अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं, नए सब्सक्राइबर हैं, तो रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है virtuous पे, उसको फॉलो कीजिए। वहाँ पर सेशंस के रिगार्डिंग सारी अपडेट्स, जितनी भी पीडीएफ्स जो हम, जितने भी सवाल यहाँ पर सेशंस में सॉल्व कराते हैं, उनकी पीडीएफ्स आप यहाँ पे आपको मिल जाएगी, they are provided है। और अगर आप रेगुलर फॉलोअर हैं, डेली हमारे सेशंस फॉलो कर रहे हैं, तो एक नंबर है जो आपके स्क्रीन के सामने है, nine eight two eight zero nine seven eight two four. यहाँ पर अपने नेम के साथ मैसेज कर दीजिएगा। और एक छोटा सा हमारा स्टडी ग्रुप है, व्हाट्सएप का स्टडी ग्रुप है, वहाँ पर मैं आपको ऐड कर लूँगा। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करें। उससे पहले एक छोटा सा नोट। आ, वैसे तो वन थर्टी पी एम का ये जो सेशन है जनरली लाइव रहता है, पर अभी कुछ नेट इश्यूज़ के चलते हुए कुछ दिनों के लिए ये रिकॉर्डेड फॉर्मेट में रहेगा, तो थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिए। ठीक है, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में रहेगा, डेली रहेगा, सेशंस डेली आते रहेंगे, बस लाइव नहीं रहेंगे। ठीक है, और एक बार जैसे ही ये इशू सॉर्ट आउट हो जाता है, नेट का जो इशू है वो सॉर्ट आउट हो जाता है, उसके बाद ये सेशंस फिर से लाइव हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, पॉज कीजिए, पॉज करके एक अच्छा सा अटेम्प्ट दे दीजिए। सिलॉक्स का सवाल है, जल्दी से अटेम्प्ट कर लीजिए। चलिए, I hope आप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया है। Let's see क्या रहेगा सोल्यूशन। सबसे पहले वेन डायग्राम बना लेते हैं। Only a few persons are available, सिर्फ कुछ ही ऐसे पर्सन हैं जो अवेलेबल हैं। ठीक है, इसका मतलब सर कुछ पर्सन ऐसे भी हैं जो अवेलेबल नहीं होंगे। ओनली अ फ्यू का मतलब क्या होता है? Some plus some not. No available is service, कोई भी अवेलेबल सर्विस नहीं है। Some service is needed, some service are needed. ठीक है sir, all needed are rain, सारे के सारे नीडेड क्या हैं? रेन है। ठीक है सर, तो ये आपका क्या बन चुका है? वेन डायग्राम बन चुका है। बारी बारी से कंक्लूजन देखें। Some rain is not available, जब भी सम नॉट का रिलेशन आपके पास आता है तो अपोजिट मेथड से आप करते हैं, जिसमें सम नॉट का अपोजिट क्या होता है? ऑल होता है। तो आप ऑल रेन अवेलेबल के लिए चेक कीजिए, क्या सारे के सारे रेन अवेलेबल हो सकते हैं? नहीं हो सकते सर। इसका कारण अगर सारे के सारे रेन अवेलेबल होंगे तो इसके साथ साथ ये जो सर्विस का जो कॉमन पोर्शन है ये भी अवेलेबल में चला जाएगा। और आपने स्टार्टिंग में बोला था कि अवेलेबल और सर्विस के सर्कल आपस में टच नहीं हो सकते, जिसके कारण ये नहीं बन पाएगा। अगर अपोजिट नहीं बन पाता तो ओरिजिनल के लिए आप क्या कहते हैं sir? Original will be correct, original will follow, that means conclusion one follows. अब सेकंड देखते हैं, some service being person is a possibility. कुछ सर्विस के पर्सन होने की पॉसिबिलिटी है। क्या कुछ सर्विस पर्सन हो सकते हैं? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हो सकते हैं सर, कोई भी नेगेटिव स्टेटमेंट इससे वॉयलेट नहीं हो रहा है, तो बिल्कुल ये फॉलो कर जाएगा। तो सेकंड भी आपका क्या आ जाएगा? करेक्ट। और पहले का आंसर होगा बोथ फॉलोज, पहले का आंसर होगा बोथ फॉलोज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पॉज करके एक बार जल्दी से अटेम्प्ट कर लीजिए। चलिए I hope आप लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया। Let's see, only a few breeds are reeds, सिर्फ कुछ ही ब्रीड्स ऐसी हैं जो क्या है, रीड्स हैं। ठीक है सर, इसका मतलब कुछ ब्रीड्स ऐसी भी हैं जो रीड्स नहीं है। ऑल रीड्स आर फीड्स, सारे के सारे रीड्स क्या हैं, फीड्स हैं। और final no feed is bleed, कोई भी फीड क्या है, ब्लीड नहीं है। तो ये आपका वेन डायग्राम बन गया। अब सबसे पहले पहला कंक्लूजन चेक करेंगे, some breeds are not bleeds, some breeds are not bleed. Some not का आपको मैंने अभी बताया था, अपोजिट मेथड से चेक करेंगे। सम नॉट का अपोजिट ऑल होता है। ऑल ब्रीड्स आर ब्लीड्स के लिए चेक कीजिए, अगर सारे के सारे ब्रीड ब्लीड हो जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम है? बिल्कुल प्रॉब्लम है सर। अगर सारे के सारे ब्रीड आप ब्लीड के अंदर लेकर जाएंगे तो ये जो फीड का जो कॉमन पोर्शन है ये भी इसके अंदर चला जाएगा, विच इज़ नॉट पॉसिबल. आपने बोला था फीड और ब्लीड के सर्कल आपस में टच नहीं हो सकते, जिसके कारण ये नहीं बन पाएगा। अपोजिट नहीं बन पाए तो ओरिजिनल को आप क्या बोलते हैं सर? फॉलोज। ठीक है, तो कंक्लूजन वन फॉलो। सेकंड देख लेते हैं, some bleeds being reeds is a possibility. कुछ ब्लीड्स रीड्स हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते सर। कुछ ब्लीड्स अगर रीड्स होने हैं तो फीड वाले सर्कल से भी टच होगा, विच इज़ नॉट पॉसिबल. तो सेकंड पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, इनकरेक्ट हो जाएगी, डज नॉट फॉलोज, और यहाँ पर आंसर आ जाएगा ओनली वन फॉलोज। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। चलिए पॉज करके एक बार अटेम्प्ट कर लीजिए। बहुत ही प्यारा सेट, बहुत ही प्यारा सवाल है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हम सीखने वाले हैं। चलिए I hope आप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया है। लेट्स सी क्या रहेगा। नो डोप्स आर ट्रोप्स, कोई भी डोप्स क्या है, ट्रोप्स नहीं है। ठीक है सर, अलग बना ली।
सम ट्रोप्स आर प्रॉप्स, कुछ ट्रॉप्स क्या हैं, प्रॉप्स, ठीक है sir. All props are mops, सारे के सारे प्रॉप्स क्या हैं, मॉप्स हैं। सम मॉप्स आर क्रॉप्स, कुछ मॉप्स क्या हैं, क्रॉप्स हैं सर, ठीक है। ये आपका वेन डायग्राम बन गया, बहुत ही सिंपल था। अब ये जो पहला कंक्लूजन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार लगा लेता हूँ मैं, बहुत ही नया और अलग कंसेप्ट है, एक बार ध्यान देंगे। Only a few mops are not dopes, एक तो डेफिनेट, डेफिनेट स्टेटमेंट है। अब डेफिनेट में भी ओनली अ फ्यू नहीं पूछा है, ओनली अ फ्यू के साथ नॉट लगा हुआ है, ओनली अ फ्यू के साथ नॉट लगा हुआ है। अब इसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये हम समझते हैं। Only a few mops are not dopes. अब इसका हिंदी में अगर आप कन्वर्जन करते हैं, इसको पढ़ते हैं, तो इसका मतलब क्या है, सिर्फ, सिर्फ कुछ मॉप डोप नहीं है। क्या है, सिर्फ कुछ मॉप ऐसे हैं जो डोप नहीं है। याद रखिएगा अच्छे से क्या बोला गया है, सिर्फ कुछ ही मॉप ऐसे हैं जो डोप, डोप नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, अब यहीं पर इसका एकदम कॉन्ट्राडिक्टरी, इसका एकदम कॉन्ट्राडिक्टरी अगर हम सोचे तो क्या होगा कि अगर ऐसा आपका डायग्राम बन जाए कि कोई भी मॉप डोप नहीं है, इसका बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी क्या बन सकता है सर, कोई भी मॉप डोप नहीं है। अगर ये बात सच है तो ये बात हंड्रेड परसेंट क्या गलत होगी। अगर ये बात सच है, अगर फर्स्ट वाला सही है तो सेकंड हंड्रेड परसेंट गलत होगा। कैसे हुआ एक बार फिर से समझते हैं। बोला गया था सिर्फ कुछ ही मॉप का हिस्सा ऐसा है जो डोप नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ सर, सारा हिस्सा मोप का डोप नहीं है, ये नहीं हो सकता। अगर आप बोल रहे हैं कि सर मोप का कुछ ही हिस्सा है जो डोप नहीं है, तो आप स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली बोल रहे हैं कि सर कुछ ही हिस्सा है जो डोप में नहीं जा रहा है, सिर्फ कुछ ही, ओनली ए फ्यू का मतलब सिर्फ कुछ ही ऐसा हिस्सा है। इसका मतलब आप क्या बोल रहे हैं, इसका मतलब आप ये बोल रहे हैं कि सर सारा हिस्सा ऐसा नहीं है जो डोप में नहीं है। इसका मतलब all sorry no mop is dope वाली बात क्या हो जाती है, डायरेक्टली इनकरेक्ट हो जाती है, डज नॉट फॉलो हो जाती है अगर ये बात सच है तो, क्योंकि उसने बोला है सिर्फ कुछ ही है सर, कुछ ही पोर्शन है, सारा पोर्शन के लिए आप नहीं बोल सकते कि डोप, डोप में नहीं होगा। अगर आप स्पेसिफाई कर रहे हैं ना कुछ ही है जो डोप में नहीं जा रहा, इसका मतलब आप ये बोल रहे हैं कि सर सारा मोप डोप के अंदर नहीं जाएगा, ये बात क्या हो जाएगी, सीधी सीधी गलत हो जाएगी। अगर आपको ये बात समझ नहीं आ रही एक बार फिर से रिवाइंड करके अच्छे से सुनिएगा। अब सर यही कंसेप्ट हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे।
अगर यहाँ पर ऐसा हो जाता है, ऐसा कोई केस पॉसिबल हो जाता है, क्योंकि ये कंक्लूजन क्या है, डेफिनेट कंक्लूजन। डेफिनेट कंक्लूजन का मतलब क्या हुआ सर, हर केस में, हर केस में ये बात सच होनी चाहिए। तो एक भी मैंने ऐसा पॉसिबल केस ढूंढ लिया जिसमें ये बात गलत हो जा रही है, तो कंक्लूजन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। अब सर इसको गलत करने के लिए क्या, सर इसको गलत करने के लिए मतलब ये वाले स्टेटमेंट को देख लो कि नो मोप्स आर डोप्स, ये किसी में भी पॉसिबल, किसी भी केस में अगर ये पॉसिबल हो गया तो ये आपका कंक्लूजन क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। सर हमारे वेन डायग्राम में ये पॉसिबल हो पा रहा है कि कोई भी मॉप्स क्या है, डोप्स नहीं है, आराम से बन पा रहा है। अगर ये पॉसिबल हो पा रहा है that means इसका डेफिनेट रिलेशन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, कॉन्ट्राडिक्टरी है एक दूसरे से। और एक भी ऐसा पॉसिबल केस मिल गया जिसमें नो मोप is dope हो पा रहा है तो उसमें only a few mops are not dopes क्या हो जाएगा, सीधा सीधा इनकरेक्ट हो जाएगा। अगर ये कंसेप्ट समझ नहीं है एक बार से फिर से रिवाइंड कीजिएगा, एकदम नया, एकदम न्यू कंसेप्ट है, नया है आप, आप लोगों के लिए, बहुत सारे लोग पहली बार देख रहे हैं तो इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब सेकेंड एकदम सिंपल है, some props being crops is a possibility, कुछ प्रॉप्स के क्रॉप्स होने की पॉसिबिलिटी है। तो क्या कुछ प्रॉप्स आपको क्रॉप्स दिखाई दे रहे हैं, सीधा डेफिनेट पूछा वेन डायग्राम में चेक किया, नहीं हो रहा सर, क्या हो गया ये गलत। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा सर, यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा नन फॉलोज। यहाँ पर आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, नन फॉलोज आपके पास आंसर आ जाएगा। हाँ जी, सभी के क्लियर है, I hope सभी के क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पॉज करके एक बार अटेम्प्ट दे दीजिए। चलिए I hope आप लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया। Let's see, only a few stupid are crazy, कुछ ही ऐसे स्टूपिड हैं जो क्या हैं, क्रेजी है। इसका मतलब कुछ स्टूपिड ऐसे भी हैं जो क्रेजी नहीं होंगे। ठीक है sir. No crazy is smart, कोई भी क्रेजी क्या है, स्मार्ट नहीं है। कोई भी क्रेजी ऐसा नहीं है जो क्या है, स्मार्ट है। दोनों पे क्रॉस लगा दिया। ऑल स्मार्ट आर ब्यूटीफुल, सभी के सभी स्मार्ट क्या है, ब्यूटीफुल है। Only a few beautiful are handsome, कुछ ही ब्यूटीफुल ऐसे हैं जो क्या है, हैंडसम। ऐसा मतलब, इसका मतलब क्या हुआ सर, ऐसे भी ब्यूटीफुल रहेंगे जो हैंडसम नहीं होंगे। ठीक है सर, ये आपका वेन डायग्राम बन गया। अब पहला कंक्लूजन देखिए, some stupid are not smart. जब भी सम नॉट आ जाए अपोजिट मेथड लगाइए। सम नॉट का अपोजिट क्या होता है, ऑल होता है। ऑल स्टूपिड आर स्मार्ट बन सकता है क्या? सारे के सारे स्टूपिड आप स्मार्ट कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते सर। सारे स्टूपिड अगर मैंने स्मार्ट के अंदर लेकर चला गया तो ये जो क्रेजी के साथ जो कॉमन पोर्शन आया है ये भी क्या चला जाएगा इसके अंदर, which is not possible. Sir आपने बोला था क्रेजी और स्मार्ट वाले सर्कल अलग अलग एक दूसरे से दूर रहने वाले, तो सर ऑल का नहीं बन पाए, अपोजिट नहीं बन पाए तो ओरिजिनल क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है सर। सेकंड देख लेते हैं, no smart are handsome, definite पूछा है तो सीधा चेक कीजिए क्या नो स्मार्ट और हैंडसम, ये बात एकदम डेफिनेट रिलेशन है क्या? बिल्कुल सर, इसका कोई डेफिनेट रिलेशन नहीं है। ये सीधा सीधा क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि कुछ स्मार्ट आप हैंडसम कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। अगर पॉसिबिलिटी है तो नो स्मार्ट और हैंडसम की डेफिनेट रिलेशन होने का सवाल ही नहीं उठता, गलत हो गया। थर्ड देख लेते हैं, all handsome being stupid is a possibility. अब पॉसिबिलिटी पूछी है, क्या सारे के सारे हैंडसम स्टूपिड हो सकते हैं? सर सारे के सारे हैंडसम अगर स्टूपिड के अंदर चले जाते हैं तो क्या प्रॉब्लम आएगी सर? सर अगर आप सारे के सारे हैंडसम स्टूपिड के अंदर लेकर जाते हैं, सारे के सारे हैंडसम स्टूपिड के अंदर लेकर जाते हैं तो कोई नेगेटिव, कोई भी नेगेटिव स्टेटमेंट वायलेट हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। सर सारे हैंडसम अगर स्टूपिड के अंदर जाएंगे तो इसका ब्यूटीफुल का पोर्शन भी किस में चला जाएगा? स्टूपिड में। सर ब्यूटीफुल स्टूपिड में चला जाए उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें बस मतलब इस चीज़ से था यहाँ पर कि क्रेजी और स्मार्ट आपस में टच ना हो और हैंडसम पूरी तरह से ब्यूटीफुल में ना जाए, सॉरी ब्यूटीफुल पूरी तरह से हैंडसम में ना जाए। तो नहीं जा रहा सर, कोई टेंशन नहीं हो रहा, आराम से बन पा रहा है। तो आपका थर्ड भी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। यहाँ पर आंसर आ गया फर्स्ट एंड थर्ड आपके क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, I hope सभी के करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है, पॉज करके एक बार जल्दी से अटेम्प्ट दे दीजिए। चलिए I hope आप लोगों ने अटेम्प्ट दे दिया है। Let's see, no perfumes are deodorants, कोई भी परफ्यूम क्या है, डिओड्रेंट नहीं है। Only a few deodorants are moisturisers, कुछ ही डिओड्रेंट्स ऐसे हैं जो मॉइस्चराइजर हैं। That means ऐसे भी डिओड्रेंट्स रहेंगे जो मॉइस्चराइजर नहीं होंगे। ठीक है sir. All moisturisers are cold creams, सारे के सारे मॉइस्चराइजर्स क्या हैं, कोल्ड क्रीम्स हैं सर। ठीक है। Only a few cold creams are sunscreen, कुछ ही कोल्ड क्रीम्स ऐसी हैं जो क्या है, सनस्क्रीन है। इसका मतलब कुछ कोल्ड क्रीम्स ऐसे भी रहेंगे पोर्शन जो सनस्क्रीन नहीं होगा। ये आपका क्या बन गया, वेन डायग्राम बन गया। ठीक है सर। अब पहला कंक्लूजन है some deodorants are sunscreen, definite relation पूछा है, पॉजिटिव में सीधा वेन डायग्राम में चेक करेंगे, क्या कुछ डिओड्रेंट्स आपको सनस्क्रीन दिखाई दे रहे हैं? नहीं दिखाई दे रहे सर, यहीं पर गलत हो गया। सेकंड देख लेते हैं, all perfumes being sunscreen is a possibility, सारे परफ्यूम्स के सनस्क्रीन होने की पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है सर, आप पूरे परफ्यूम को सनस्क्रीन के अंदर बिठा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड बिल्कुल करेक्ट है। अब सर इसके बाद थर्ड क्या हो जाएगा, नो मॉइस्चराइजर्स आर परफ्यूम्स, कोई भी मॉइस्चराइजर क्या है, परफ्यूम नहीं है। तो सर कोई भी मॉइस्चराइजर परफ्यूम नहीं है, ये बात सही है क्या? अच्छे से चेक कर लीजिए एक बार। सर परफ्यूम और डिओड्रेंट में क्रॉस का रिलेशन था, अब मॉइस्चराइजर का अगर कुछ पोर्शन मैं परफ्यूम में डालता हूँ तो इससे कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं प्रॉब्लम है सर, बस डिओड्रेंट से दूर रखिएगा, परफ्यूम को डिओड्रेंट से दूर रखिएगा, ऐसे करके आप परफ्यूम से तो परफ्यूम से तो इंटरसेप्ट कर ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आराम से सर बन पा रहा है, इसका मतलब ये बन पा रहा है, मतलब कुछ परफ्यूम्स अगर मॉइस्चराइजर्स हो सकते हैं, that means ये जो डेफिनेट रिलेशन है मॉइस्चराइजर्स और परफ्यूम में, ये दोनों आपस में टच नहीं हो सकते, ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, गलत हो जाएगा। तो आपका आंसर आ जाएगा ओनली सेकेंड फॉलोज। ठीक है, चलिए I hope आप सभी के क्लियर है। फाइनल सिलॉक्स का सवाल है, उसके बाद कुछ input output और कोडिंग डिकोडिंग का एक सेट देखेंगे। चलिए I hope आप लोगों ने पॉज करके अटेम्प्ट कर लिया है। ऑल लैम्प्स आर लाइट्स, सभी के सभी लैम्प्स क्या हैं, लाइट्स हैं। ठीक है sir. Only a few lights are bulbs, कुछ ही लाइट्स ऐसे हैं जो क्या हैं, बल्ब्स हैं। इसका मतलब कुछ लाइट्स ऐसे भी हैं सर जो बल्ब्स नहीं होंगे। Only a few bulbs are tubelights, कुछ ही बल्ब ऐसे हैं जो ट्यूबलाइट है। इसका मतलब कुछ बल्ब ऐसे भी रहेंगे जो ट्यूबलाइट नहीं है। ठीक है sir. No tubelights are C F L, कोई भी ट्यूबलाइट ऐसा नहीं है जो क्या है, सी एफ एल है। तो सी एफ एल को ट्यूबलाइट से अलग दोनों पे लगा दिया क्रॉस। ये आपका डायग्राम बन गया। पहला कंक्लूजन चेक कर लेते हैं, नो लैम्प्स आर ट्यूबलाइट्स, कोई भी लैम्प्स क्या है, ट्यूबलाइट्स नहीं है। अब सर लैम्प्स और ट्यूबलाइट्स में कोई डेफिनेट रिलेशन है ऐसा? नहीं सर, ऐसा कोई डेफिनेट रिलेशन है। अगर कुछ लैम्प्स ट्यूबलाइट हो जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा नहीं इससे कुछ इशू आने वाला है, नहीं आएगा सर। पहला आ गया आपका गलत, ऐसा डेफिनेट रिलेशन दोनों में नहीं है। Some C F L are not bulb, some not के लिए क्या करेंगे, अपोजिट मेथड लगाया, ऑल यूज करो, ठीक है। All C F L are bulbs, sir all C F L are bulbs आप बना सकते हैं, सारे के सारे सी एफ एल को बल्ब के अंदर रख सकते हैं, रख सकते हैं, बस ये ध्यान रखिएगा सर सी एफ एल को थोड़ा ट्यूबलाइट से दूर रखें, तो यहाँ पर आप इस तरह से बना सकते हैं सी एफ एल, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ऑल अगर पॉसिबल है तो सम नॉट का रिलेशन क्या हो जाएगा सर, गलत हो जाएगा सर, ठीक है। चलिए तीसरा देख लेते हैं, some lights are not bulb, फिर से सम नॉट है, अपोजिट मेथड लगाया, ऑल का रिलेशन चेक किया, ऑल लाइट्स आर बल्ब्स, इसकी पॉसिबिलिटी है क्या, सारे लाइट्स क्या बल्ब्स बन सकते हैं? सर सारे लाइट्स, सारे के सारे लाइट्स आपके बल्ब्स नहीं बन सकते, क्योंकि लाइट और बल्ब में क्या रिलेशन था सर, ओनली अ फ्यू का रिलेशन था, और ओनली अ फ्यू से दो बातें डेफिनेट हो जाती है, सम और सम नॉट. तो सर सम और सम नॉट आपके अगर सम नॉट वाली बात अगर सीधी सही है तो अपोजिट मेथड लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, सीधा ही यहाँ से सीधा यहाँ से पता चल पा रहा है कि some lights are not bulbs का रिलेशन ओनली अ फ्यू से आपको मिल गया। थर्ड आपका कंक्लूजन क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर आंसर होगा ओनली थर्ड फॉलोज।
Only third follows. तो ये पांच क्वेश्चन थे सिलोजिज्म में, ठीक है, ये पांच क्वेश्चंस थे। I hope आप सभी ने अच्छे से सॉल्व किया है, जिसमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था यहाँ पर ओनली अ फ्यू not वाला। I hope सभी ने इसको अच्छे से पढ़ा है, अच्छे से देखा है। बाकी आपके काफ़ी स्टैंडर्ड थे, आराम से आप सभी ने सॉल्व कर लिए होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसके अंदर, ठीक है। I hope इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आई किसी को भी। चलिए अब एक छोटा सा input output का सेट है, पैटर्न आइडेंटिफाई करना है, इस पर क्वेश्चन नहीं करेंगे, बस आपको पैटर्न आइडेंटिफाई करना है। सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि I B P S R R B P O mains 2018 का सवाल है। पैटर्न आपको यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है और सवाल इंपॉर्टेंट रहेगा, क्यों? क्योंकि I B P S R R B P O mains 2018 में पूछा जा चुका है। बहुत ही प्यारा सेट है, अगर सॉल्व कर पाते हैं तो बहुत अच्छा लगेगा। चलिए I hope आप सभी लोगों ने पॉज करके अकॉर्डिंगली टाइम देके सॉल्व कर लिया है। अब सॉल्यूशन देखते हैं। Let's see the solution. Input आपको दिया हुआ है। स्टेप वन से सर स्टार्ट करते हैं। सर स्टेप वन कैसे हुआ है? सर अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग नहीं हुआ है, नंबर ऑफ लेटर्स के अकॉर्डिंग भी नहीं हुआ है, नंबर ऑफ वॉवल्स के अकॉर्डिंग भी नहीं हो रहा है, तो फिर किससे चेक करें सर? सर आप ऐसा कीजिए, आप चेक कीजिए according to the last letters of the words. सभी वर्ड्स के लास्ट लेटर के अकॉर्डिंग चेक कीजिए। सर तो यहाँ पर क्या आ रहा है? वाई आ रहा है, यहाँ पर जी आ रहा है, यहाँ पर टी आ रहा है, यहाँ पर एच आ रहा है और यहाँ पर क्या आ रहा है? आर आ रहा है। ठीक है सर, इसके अकॉर्डिंग अगर इन सभी लेटर्स के अकॉर्डिंग अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लेफ्ट टू राइट अगर जमाए तो सर जी आ गया, एच आ गया, आर आ गया, टी आ गया, वाई आ गया। तो बिल्कुल अल्फाबेटिकल ऑर्डर से जम गया कि नहीं जम, जम गया? बिल्कुल sir, G H R T Y, बिल्कुल alphabetical order but based on the last letter. ठीक है सर, लास्ट लेटर के बेसिस पे, लास्ट लेटर के बेसिस पे आपने कैसे जमा लिया? अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जमा लिया। ठीक है सर, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जमा लिया। चलिए सर स्टेप नंबर टू चेक करते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है सर? यहाँ पर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग नहीं जमा पाया, नहीं, नंबर ऑफ वोवल्स के अकॉर्डिंग नहीं जम रहा। नंबर ऑफ लेटर से एक बार चेक कर लें क्या जल्दी से? नंबर ऑफ लेटर से अगर हम चेक करें, इंग्लिश में कितने नंबर ऑफ लेटर्स आ रहे हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है सर, एक दो तीन चार पाँच छः सात बिल्कुल करेक्ट है सर। एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है सर, एक दो तीन चार पाँच छः बिल्कुल सही है। एक दो तीन चार पाँच बिल्कुल सही है। तो अगर देखा जाए तो डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर ऑफ लेटर्स के अकॉर्डिंग जमा जा रहा है। अब सम, अब ये सवाल आता है कि सर जहाँ पर नंबर ऑफ लेटर्स सेम है वहाँ पर कैसे? सर तो जो बड़ा नंबर है उसको पहले जमाया गया, मतलब इंग्लिश और अमेजिंग में इंग्लिश बड़ा है, बाद में आता है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, तो इसको पहले जमाया और अमेजिंग को बाद में। क्लाउडी और अगस्त में क्लाउडी बाद में आता है तो क्लाउडी को पहले जमाया, अगस्त को बाद में। अंडर में तो कोई कॉम्पिटिशन है ही नहीं, पाँच का सिर्फ एक ही है, तो सात छः पाँच नंबर ऑफ लेटर्स के अकॉर्डिंग आपने जमा दिया है डिसेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। चलिए अब स्टेप नंबर थ्री एक बार चेक कर लेते हैं। स्टेप थ्री में क्या हो रहा है सर? स्टेप थ्री बहुत इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर वर्ड्स ही चेंज हो चुके हैं, पर सर अच्छे से अगर आप नोट करें तो पूरा का पूरा वर्ड चेंज नहीं हुआ है। जैसे कि ये जो C L N T D Y जो दिख रहा है, ये किससे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है सर? ये इंग्लिश तो मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, अमेजिंग से भी मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, पर सर ये क्लाउडी से काफ़ी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। पर सर क्लाउडी और C L N T D Y में क्या क्या चेंजेस आए हैं? सी तो वैसे ही रहा है सर, एल वैसे ही रहा है सर, ओ चेंज हो गया है। ओ क्या बन गया है सर? ओ एन बन चुका है। यू के साथ क्या हुआ है सर? यू आपका टी बन चुका है सर, डी वैसा का वैसा पड़ा है, वाई वैसा का वैसा है। तो ये देखते ही समझ आ गया कि सर इन्होंने कंसोनेंट के साथ तो कोई चेंज नहीं किया, पर वोवल्स को चेंज कर दिया। अब वोवल्स को कैसे चेंज किया सर? ओ की जगह एन लिखा है सर। ओ और एन में क्या रिलेशन है? ओ और एन में क्या रिलेशन है? ओ में सर अगर मैं माइनस वन करूँ तो एन आता है, यू और टी में भी सेम रिलेशन है, यू में माइनस वन करूँ तो टी आ जाता है। तो बहुत सिंपल है कि सर वोवल्स के साथ चेंज हो रहा है, वोवल्स में क्या किया जा रहा है? माइनस वन किया जा रहा है। अब क्लाउडी को सबसे पहले क्यों रखा है, इसका कारण क्या हो सकता है सर? क्लाउडी को सबसे पहले क्यों रखा है, इसका कारण क्या हो सकता है, कोई बता सकता है? क्लाउडी का क्या कारण हो सकता है सर? अभी देख लेंगे, एक मिनट के लिए बारी बारी से पहले पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, उससे ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। अब ये D N G L H S H ये कैसे जमा है सर? लेट्स सी एक बार के लिए जल्दी से देख लेते हैं। ये किससे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है सर? सर ये जो इंग्लिश है इससे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। ई माइनस वन करके डी लिख लिया, एन कंसोनेंट है तो कोई चेंज नहीं हुआ, जी कंसोनेंट है कोई चेंज नहीं हुआ, एल में कोई चेंज नहीं हुआ, आई वोवल है तो इसमें भी वही माइनस वन वाला रूल लगा और एच आ गया, एस में कोई चेंज नहीं, एच में कोई चेंज नहीं, तो यहाँ पर आ गया D N G L S H. अब सर मेरे को थोड़ी क्लैरिटी मिल रही है सर, चेंज करने के बाद वोवल्स माइनस वन करने के बाद जो वर्ड्स आए आपके पास, वोवल माइनस वन करने के बाद जो भी वर्ड्स आए आपके पास उनको आप जमा लो अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग। ये बिल्कुल क्लियर है और आप ये देख भी सकते हैं C D T Z Z, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। आ, आगे वाले जितने वर्ड्स हैं उनको भी आप इसी तरीके से अरेंज कर लेंगे। अब चलिए स्टेप नंबर फोर देखते हैं। अब सर आपके पास क्या आ चुके हैं नंबर्स, ये बहुत ही कॉमन रहता है यार, आजकल input output में इसका पैटर्न भी बहुत ज़्यादा बार आपको देखने को मिल सकता है। एक तो बॉक्स वाले जो होते हैं वो काफ़ी कॉमन है, ये भी काफ़ी कॉमन है जिसमें वर्ड्स चलते चलते एकदम से पूरी तरह से नंबर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब कैसे कन्वर्ट होते हैं sir? Mostly number of letters के बेसिस पे होते हैं, या फिर आपके अल्फ़ाबेटिकल जो पोजीशनिंग जो आपकी रहती है, जो प्लेस वैल्यूज़ रहती है, उसके अकॉर्डिंग आपके चेंजेस होते हैं। अब कैसे कैसे चेक करते हैं? जो नॉर्मल आप पैटर्न चेक करते हैं, फर्स्ट लेटर को चेक किया, सी की क्या वैल्यू होती है, थ्री होती है सर। वाई को चेक किया, वाई की क्या वैल्यू होती है, ट्वेंटी फाइव होती है सर। थ्री और फिफ्टी सिक्स में कोई रिलेशन है? पाँच प्लस छः ग्यारह नहीं बैठ रहा सर। पाँच इंटू छः तीस, मे बी इंटू दस करने पे आ रहा हूँ। अब वाई का भी एक बार चेक कर लेते हैं, वाई ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी सिक्स कोई रिलेशन नहीं है सर। पाँच प्लस छः ग्यारह, पाँच प्लस दो सात, सात और छप्पन में कोई रिलेशन, सेवन एट जा में भी फिफ्टी सिक्स में भी ये हो सकता है। अब इसके अलावा और कोई अच्छा रिलेशन मिल रहा है सर? एक अच्छा रिलेशन और मिल रहा है, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाता है, ट्वेंटी एट मिल जाता है। और ट्वेंटी एट का बिल्कुल डबल क्या है, फिफ्टी सिक्स। सर बिल्कुल सबसे ज़्यादा कन्विंसिंग पैटर्न अभी तक ये लग रहा है। आपने पैटर्न का ही सोचा, एक तो ये सोचा कि तीन में क्या कर दूंगा, ये जो छप्पन है, छप्पन में ज़रूर पाँच इंटू छः करके तीस आ रहा होगा, इसमें अगर दस कर दूँ तो यहाँ पर भी तीस आ जाएगा। इतना कन्फ्यूजिंग कन्विंसिंग नहीं है। अब इसके लिए भी आपने सोचा इसमें क्या कर सकते हैं सर, ये पच्चीस है, पच्चीस के साथ क्या किया जा सकता है सर, पाँच दो प्लस पाँच क्या कर देता हूँ, सात कर देता हूँ, और इस सात में अगर मैं सेवन एट जा कर दूँ तो मेरे को क्या मिल जाता है, फिफ्टी सिक्स। पर सर सबसे ज़्यादा कन्विंसिंग ये मिला कि फर्स्ट और लास्ट की जो प्लेस वैल्यूज़ हैं उनको मैंने ऐड किया और उनको डबल करते ही फिफ्टी सिक्स। अब ये इसके लिए भी चेक कर लेते हैं। डी का क्या आ जाएगा सर, आपके पास फोर आ जाएगा। डी का कितना आ जाएगा सर, आपके पास आ जाएगा डी का फोर। एच का कितना आ जाएगा एक बार जल्दी से बता दीजिए सर। एच की प्लेस वैल्यू एट है, एट प्लस फोर कितना हुआ ट्वेल्व, और ट्वेल्व का डबल कितना होता है, बिल्कुल ट्वेंटी फोर ही होता है सर। ट्वेल्व का डबल बिल्कुल क्या होता है, ट्वेंटी फोर ही आपका आंसर आता है और बिल्कुल करेक्ट है। इसी तरीके से आपने फोर्थ जो स्टेप है, सारे जो नंबर्स हैं इनको इसी तरह से अटेन किया है, ठीक है। तो फोर्थ स्टेप क्या था मैं लिख देता हूँ, फर्स्ट लेटर की place place value plus last letter की प्लेस वैल्यू और दोनों को फिर ऐड करने के बाद मल्टीप्लाइड बाय टू। तो ये सेट था जो I B P S clerk sorry I B P S R R B P O mains two thousand eighteen में पूछा गया था। बहुत ही प्यारा सेट था। चलिए एक सेट और बचता है, वो सॉल्व कर लेते हैं। टाइम है आपके पास, पॉज कीजिए, पॉज करके अटेम्प्ट कीजिए। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, ये भी R R B P O mains two thousand eighteen में पूछा गया सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। चलिए I hope आप सभी लोगों ने क्या कर लिया है, अटेम्प्ट कर लिया।
Let's see, बारी बारी से एक बार चेक कर ले जल्दी से। चलिए अब सर जो कोड है उस पर फोकस करते हैं। जब भी मेंस लेवल की कोडिंग डिकोडिंग हो, सीधा कोड पे फोकस कीजिए कि कोड में क्या क्या एलिमेंट्स आ रहे हैं। सर चार एलिमेंट्स, एक भी नहीं, दो भी नहीं, तीन भी नहीं, चार। पर चार एलिमेंट है, उसके बावजूद इसका पैटर्न जो था कंपैरेटिवली ईजियर था पहचानना। दो आपके पास लेटर्स हैं, एक सिंबल है और एक क्या है आपके पास, एक क्या है सर आपके पास नंबर है। तो सबसे पहले पहले लेटर से जैसे लेट्स से स्टार्ट करें। अब पहले लेटर क्या है आपका वी। सबसे पहले सबसे पहले सॉल्व करके देखिए एक बार कि क्या क्या चीज़ें आपको दिख सकती है इसमें। सर हम फर्स्ट लेटर से चेक करते हैं, ए का वी से, आर का वी से, एफ का वी से, डी का वी से, कोई ऐसा डायरेक्ट रिलेशन नहीं। फर्स्ट ना बैठे तो आप फिर लास्ट लेटर के लिए चेक कीजिए। सर टी का वी से, टी का वी से, आर का वी से, ई का सर we से बिल्कुल रिलेशन होता है। ई और वी बिल्कुल एक दूसरे के क्या आते हैं, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अपोजिट आते हैं। तो सर ये तो बहुत ही अच्छी चीज़ मिली है। बाकी चीज़ों के लिए भी एक बार चेक करें। जैसे इसमें आ रहा है आई, सर आई के बिल्कुल अपोजिट वाला कोई मिल रहा है क्या यहाँ पर? लेट्स चेक सर, आई के अपोजिट कोई मिल रहा है क्या सर? टी आई के अपोजिट होता है क्या सर? टी आई के अपोजिट होगा क्या? आ, सर टी नहीं होगा, टी नहीं होगा, पर सर आर ज़रूर होगा सर। आर बिल्कुल आई के अपोजिट ही आता है, तो सर ये भी मिल गया। अब सर बचे हुए क्या थे? सर बचे हुए थे आपके पास टी और टी, और यहाँ पर थे जी और जी, और टी और जी बिल्कुल एक दूसरे के क्या होते हैं सर? बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट आते हैं। तो ये रिलेशन आपका बिल्कुल सेट हो गया। फर्स्ट लेटर का पैटर्न आ चुका है बिल्कुल रिवर्स, बिल्कुल क्या आ रहा है, reverse of first, sorry reverse of last letter, reverse of last letter in the word. ठीक है, अब सर आ जाते हैं सेकंड वाले पे। सेकंड क्या है सर आपका? एफ है, एच है, टी है, सी है। एफ एच टी सी, कोई रिलेशन बैठ रहा है क्या एफ एच टी सी का? लेट्स सी सर एक बार। अब आपके पास पर्टिकुलर कोड आ चुका है, जैसे कि आपको ये पता चल चुका है कि वी है, वी एफ हैशटैग नाइन किसका कोड है सर? सर ये कोड है ई वाले का, मतलब डिसाइड का है, डिसाइड का कोड है ये। ठीक है, तो इससे सीधा कंपेयर कर सकते हैं सर। एफ का डी से कोई रिलेशन होता है क्या? होता तो है सर। अगर आप देखें ई एफ प्लस दो करूं तो आ जाता है, डी में अगर मैं प्लस दो करूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा। चलिए सर ऐसे ही और किसी का आपको पता चला? हाँ इसका भी मुझे पता है, फॉर का जो रिलेशन है वो ये रहा, तो इसमें क्या आ रहा है, फॉर का रिलेशन एच के साथ है। फॉर का रिलेशन किसके साथ है, एच के साथ है। अब आप कैसे रिलेट कर रहे थे सर, एफ में प्लस टू करने पर क्या एच आता है?
बिल्कुल सर एफ में अगर आप प्लस टू करोगे तो क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा। सिमिलरली आप बाकियों के लिए भी चेक कर सकते हैं, जैसे ए में मैं प्लस टू करूँ तो क्या आता है, सी, तो ये यहाँ पर सी आपको मिल रहा है। सर are में मैं प्लस टू करूँ तो क्या टी मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है। तो सर सेकंड का भी बिल्कुल क्लियर है, करना क्या है, फर्स्ट लेटर प्लस टू करना है। बहुत ही सिंपल थे दोनों के दोनों। अब सर सिंबल्स पे आ जाते हैं, क्योंकि हमें ऑलमोस्ट कोड्स पता चल चुके हैं पहले सेंटेंस के, इसी तरह से बाकियों के भी पता चल जाएंगे। अब सिंबल्स को अगर हम चेक करें तो कितने सिंबल्स आ रहे हैं सर, बहुत ही सिंपल है, सिर्फ दो ही सिंबल्स आ रहे हैं, हैशटैग और एट the rate. अब आप थोड़ा सा पैटर्न, अगर जब भी आप सिंबल्स देखें ना तो सिंबल्स को हमेशा number of letters, number of vowels, then first letter, then last letter, ऐसे चेक कीजिए। तो जैसे नंबर ऑफ लेटर से हमने स्टार्ट किया, नंबर ऑफ लेटर से जब आप स्टार्ट करेंगे तो हैशटैग कहाँ आ रहा है, हैशटैग किसका आया था सर, डिसाइड का। डिसाइड में नंबर ऑफ लेटर्स एक दो तीन चार पाँच छः, छः थे, ठीक है। अब आप ऐसा देखिए जिसमें एट the rate है, ये I H वाला, ये किसका था, फॉर का, एक दो तीन, ये कौन सा है, तीन है। सर छः क्या है, इवन है सर, और तीन क्या है सर, तीन आपका ऑड है, छः सर आपका इवन है और तीन क्या है आपका ऑड है, ठीक है सर, बहुत ही बढ़िया। तो यही अगर आप पैटर्न आगे चेक करते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करेगा। तो ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि sir hashtag even number of letters के लिए आ रहा है और एट the rate किसके लिए आ रहा है sir, odd number of letters के लिए। तो सिंबल भी क्लियर है। अब सर फाइनल बचा नंबर ऑफ लेटर्स बचा या नंबर इसका बचा। नंबर अब आप नाइन किससे चेक कर सकते हैं, नाइन का आपको चेक करना है। नाइन किसके लिए आ सकता है सर, नाइन है डिसाइड के लिए। हम्म, अब डिसाइड के लिए कैसे डिसाइड करें, आ, छः और नौ नहीं बैठा सर, और किस किस से आप चेक कर सकते हैं, कई चीज़ें हैं। इसको आप एक तरह से क्या लीजिएगा, इसको आप थोड़ा सा सोचिएगा, ये आपके लिए क्या रहेगा होमवर्क, एक तरह से अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। मैंने ऑलरेडी आपको दोनों लेटर्स का बता दिया है, मैंने आपको सिंबल्स का भी बता दिया है। अब आप सिर्फ नंबर का कोड बचा है, ऑलमोस्ट सभी के आप सभी के आप कोड्स यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंगली चेक करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि जो ये नंबर है नाइन, ये जो कोड है नंबर का, इसका पैटर्न क्या है। ये आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ मैं। कमेंट में जो नीचे कमेंट सेक्शन है उसमें ज़रूर आप आंसर बताइएगा, ठीक है। तो अब जाने से पहले एक बार फिर से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, ये हमारा शेड्यूल है, इसको अच्छे से फॉलो कीजिए। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं, अभी अभी स्टार्ट किया है तो टेलीग्राम को ज्वाइन करें। रेगुलर यूज़र हैं तो व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, स्टडी ग्रुप से ज्वाइन करने के लिए मुझे मैसेज कर दीजिएगा अपनी नेम के साथ कि add me to the group. इसके अलावा यार एक छोटी सी बात जाते जाते सुनते जाओ कि करंट अफेयर्स की I hope आप डेली डेली कुछ टाइम आप करंट अफेयर्स को डेडिकेट कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मेंस के लिए, स्पेशली मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। बहुत अच्छे मार्क्स आप यहाँ पर स्कोर कर सकते हैं। और करंट अफेयर्स के लिए डिस्क्रिप्शन में एक मैंने लिंक दिया है, उसको ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अगर आप खरीदे ना खरीदें वो आपके ऊपर है, पर एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। एक बार एटलीस्ट इतनी बात मेरी मान के चेक कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। अफेयर्स क्लाउड की जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है, अफेयर्स क्लाउड की जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है जो मात्र दो सौ सत्तर रुपये, टू सेवेंटी रुपीज़ ओनली में आपको मिल सकती है। और यहाँ पर आप अगर नीचे क्लिक करते हैं तो आपको एक विंडो अपीयर होगी, वहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी का एनुअल, एनुअल सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। बहुत ही प्यारी, बहुत ही प्यारा सब्सक्रिप्शन है, जहाँ पर आपके करंट अफेयर्स पूरा डिटेल में और बहुत ही अच्छे सिस्टमेटिक तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे। अब किसी ने मुझे कहा था सर बहुत बड़ा है अफेयर्स क्लाउड का ये, तो यार मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, ये जो कम में जो आप ढूंढ रहे हैं ना कि सिर्फ कुछ पॉइंटर्स ही देख के चले जाएं, उससे अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं होंगे। थोड़ा सा इन डेप्थ आपको डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ना पड़ेगा। मुझे पता है टाइम टेकिंग है, तभी मैं आपको बोल रहा हूँ अभी से अपने रूटीन के अंदर इसको इनकॉर्पोरेट कीजिए, इसको डालिए अपने रूटीन के अंदर कि कुछ सर्टेन टाइम बीस मिनट हो गए, पच्चीस मिनट में करंट अफेयर्स को डेली दे रहा हूँ। अब डेली अगर तीन चार महीने तक अगर आप अच्छे से करते हैं तो इतनी बढ़िया प्रिपरेशन हो जाएगी कि जब मेंस देने का समय आएगा तो आप एक अननेसेसरी लोड नहीं माने, अपने ऊपर लेंगे कि यार अब मुझे एक साथ इतने सारी चीज़ों की तैयारी करनी है, करंट अफेयर्स भी करनी है, ये भी करंट अफेयर्स साथ में बनते जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार चेक कीजिएगा। अफेयर्स क्लाउड की जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है उसको टाइम मत वेस्ट कीजिए, जल्दी से बाय आउट कर लीजिए। सिर्फ दो सौ सत्तर, मात्र दो सौ सत्तर रुपये, इतने रुपये तो आप इन्वेस्ट कर ही सकते हो यार अपने फ्यूचर के लिए। ये तो बहुत कम है, इतना तो आप कर ही सकते हो। अब इसके अलावा मैं फिर से एक बार बताऊंगा, अनअकैडमी प्लस पे मेरे दो कोर्सेज चल रहे हैं, तो एट पी एम पे चल रहा है और एक टेन थर्टी पी एम पे चल रहा है। अगर प्लस का प्लस से अभी अभी तक आप जुड़ी नहीं है तो टाइम वेस्ट मत कीजिए, जल्दी से जुड़िए और अपनी सिस्टमेटिक प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। तो now that's all for today session, have a great evening.